नमस्कार मैं स्वनी गोतम गोतम कॉंशेट प्राव का स्वागत करता हूं और साथ ही आज मैं आपके लेकर आए हूं एक बहुत इंपरेंट टोपिक आज हम बात करने जा रहे हैं को करने बेलेष्टिक मिसाउडी ओर क्रूज मिसाईल में क्या इंतर होता है व्यश्वनी बिडायू गोने साथ चटेंख हमें पास दोुरति किशनी करपती चछिंए जा बेलेष्टिक मिसाईलूजी चया है। इस तेकनोलोजी कि पर थे आप देखते हो गी वैसे ही आपकी बिलस्टि टिक कि अप फ्रशय मिशाइब करने के लिए किसी भी लॉंचर की स्पेसिपिक लॉंचर की जूड़ते नहीं होती अब अगर हम बात करें कि जो बैलेस्टिक मिसाइल है उसकी लॉंचिंग कहां कहां से की जा सकती है तो साथियों बैलेस्टिक मिसाइल की लॉंचिंग सर्फेस से ही की जा सकती है सर्फेस या लैंड से ही क जा सकती है वही पर जो cruise missile है इसको आपे surface से भी छोड़ सकते हो ठीक है और आप air से भी छोड़ सकते हो जैसे की fighter jet से ठीक है दोस्तों आप बात करते हैं जो ballistic missile है इसके example कॉन से कॉन से है देखिए आपने प्रिथवी missile सुने होगी अगनी missile सुने होगी तो यह सभी क्या है अगनी शीरिज की सभी missile क्या है अगनी 1 अगनी 2 अगनी 3 अगनी 4 अगनी 5 यह सभी आपकी प्रिश्टिक missile है वहीं प्रग्रम्ट कुज मिसल की बात करें दोस्तों तो आपने सब्सक्राइब खेंगा अगनी फिर्वर मॉस आप की है के कूज मिसाइल है ठीक है ब्रमोस दोसब्दों से बनिया क्या प्यारियक ब्रम पुतासलिया का है जो मरी डीवर और ही है मॉस्क् सब्सक्राइब करते हैं ठेक हम इसकी अक्समता के सबचanu करते हैं जैसे की मीडियम रेंज इंट्रमेडियट रेंज और यह कि ICBM दोस्तों, Intercontinental Balastic missile, ठीक है अगरी जो 5 है वह आपकी पहली ICBM missile है इंडिया की Intercontinental ballistic missile मतलगे दोस्तों जो एक महादिव से दूसरे महादिव में जासके भे मारी में तीयाप की I-C-B-M घू ब्रेस्टिंग drizzle गो इस हमें क्याइगर्गैस करते हैं रीज गोई आप सी वहहीं पेर हम करूमित मिसारी की भात करें तो साथियों इसको इसको दिवाइड करेंगे सपीड के साफ से जैसे की सबसोनिक सबसोनिक supersonic and hypersonic थेकर दोस्तों इस प्रकार्व इसको क्रेंगे करेंगे करूज मिसाईल को जो आपकी बर्मोस मिसाईल है वह आपकी supersonic missile है दोस्तों जो इसकी speed हैगे वह upto 5 max तक बताई कही है थेकर है 2 max and 5 यह भी है तो यह के cruise missile आपकी बर्मोस और जो बरमोस 2 वर्जनारा दोस्तों वो हाइपरसोनिक बताई जा रही है क्योंकि जो उसकी स्पीड होगी वो 5 मेक्स से जाद होगी तो जहां पर बैलेस्टिक मिसाइल को रेंज के अकोडिंग के टेग्राइज किया जाता है वहीं पर cruise missile को speed के according के टेग्राइज किया जाता है difference number 3 ballistic missile को एक बार launch करने के बाद इसकी दिशा प्रिवर्त ने एसंभव हो है impossible है इसकी direction change नहीं की जा सकती ठीक दोस्तों इसकी जो direction है वो change नहीं की जा सकती वहीं पर अगर हम बात करें cruise missile की तो इसको एक बार launch करने के बाद इसकी direction change की जा सकती है ठीके दोस्तों इसकी direction change की जा सकती है यह एक बहुत बड़ी खासित है cruise missile की अब हम बात करते हैं difference number 4 की ballistic missile काफी costly होती है काफी costly पढ़ती है जबकि जो cruise missile है वो ballistic missile e-compression में सथ्ती होती है एक यह भी बहुत बड़ा difference है difference number 5 जो दोस्तों ballistic missile होती है इसकी range बहुत जात होती है जैसे कि आपको पता है जो हमारी ICBM missile है Intercontinental ballistic missile जैसे कि Agnify इसकी जो range बताई गई है मारक अक्समता बताई गई है वो 5000 km बताई गई है 5000 km बताई गई है जबकि जो विदेशी मेडिया है वो इसको 8000 km बताती है ठीक है दोस्तों और वही पर जो आपकी Agni 6 है Agni 6 इसकी जो range बताई गई है वो दोस्तों 8 से 10,000 km बताई गई है कितनी? 8 से 10,000 km तक वही अगर हम बात करते हैं cruise missile की मारक अक्समता की यह range की तो साथियों इसकी जो मारक अक्समता है वो 300 km के आसपास तक है कहां पर आपकी 6,000, 8,000, 10,000 km और कहां पर आपकी 300 km के आसपास तो इनकी range का बहुत बड़ा फरक है ICBM एक माधिव से दूसरे माधिव में जा सकती है जबकि cruise missile में ऐसा नहीं होता यहां पर मैं आपको पाथ की बारे बहुता देना चाहता हूं जहां पर बैलेश्टिक missile का पाथ साथियों ऐसे होता है जहांसे यह launch की और जांप इसको जाना है तो यह एक ऐसे आर्क बनाती है ठीक है प्रोजेक्टल टाइप बनाती है ठीक है जैसे आपने यहां surface से की launch पहले उपर जाएगी है आपके वायू मंदल में और फिर यह अपने टार्गेट के अटेक करेगी वही पर जो cruise missile होती है दोस्तों मालीजी आपने air से की यह आपका लक्से है ठीक है जाप इसको टेकरना है तो इसे दाइस टाइप में चलेगी यह फिर अगर आपने surface से छुटी है तो यह ऐसे भी चल सकती है ठीक है यह ऐसे भी चल सकती है मतलब कि यह surface के नजदीक राकर ही चलेगी ताकि radar इसको पकड़ नसके तो cruise missile आपकी आर्क नहीं बनाती और surface के काभी नजदीक राकर चलती है ताकि radar के यह पकड़ में ना आसके तो दोस्तों यह था cruise missile और ballistic missile के बीच का अंतर आपको कैसा लगा वीडियो अगर आपको को suggestion है तो आप comment box में दे सकते हैं आज लेत नहीं thank you have a nice day